करह नदी में डूबने से आट वर्षी बच्चे के हुई मौत परीवार में मचा कुराम बिथान परखंड के सक्वा गाउं में बुधवार दुपहर करे नदी में नहाने दोरान आट वर्षी बच्चे के डूबने से मौत हो गई हादसे के सूचना मिलते ही मिर्टक बच्चे के परिवार में खुराम मज़िया जानकारी के मुताविक सक्वा गाउन निवासी महिश्वर सदा का आठ वर्शे पुत्रम मनिस गाउं के अन्य बच्चों के साथ करह नदी में असनान करने गया हुआ था असनान के दोरान मनिश गहरे पानी की तरफ चला गया जहां मनिश कुमार दूब गया साथ में असनान कर रहे अन्य बच्चों ने मनिश को दूबता देख शोर मचाया शोर सुनकर आसपास के लोग दोर कर नदी किनारे पहुंचे तब तक मनीश कुमार डूप चुका था ग्रामिनों के सायोग से मनीश का सब नदी से निकाला गया इधर हाथ से के ख़वर लगते ही मनीश के परिजनों में कुहराम मच गया रोते भी लगते परिजनन नदी के किनारे पहुंच लिपट लिपट कर दहार मार रही थी असानी लोगों के दुआरा पुलिस को सूचना दिया गया जिसके बाद वीथान पुलिस घटना स्थल पहुंच सब को कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए भेज दिया इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कौमी तंजीन न्यूस पेपर दरभंगा